हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आई होप आप सभी लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने वाले हैं class 10th के इतिहास का चैप्टर नंबर 1, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। तो दोस्तों ये नया सेशन है, यानी 2021 और 22 के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इस नया सिलेबस स्टार्ट कर रहे हैं आज से। और इसी के तहत हम हर सब्जेक्ट, चाहे वो हिस्ट्री हो, class 10th की पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी, पूरे sst हम आपको कवर करेंगे। तो दोस्तों हमारे चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, और इसे अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं, यूरोप में राष्ट्रवाद। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कि राष्ट्रवाद क्या होता है। जी हाँ, राष्ट्रवाद क्या है। राष्ट्रवाद की बात करें तो राष्ट्रवाद लोगों के किसी समूह की उस आस्था का नाम है जिसके तहत वे खुद को साझा इतिहास, परंपरा, भाषा, जातीयता या जातिवाद और संस्कृति के आधार पर एक मानते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए हम भारत के लोग हैं और हम चाहे भले किसी भी जाति, समुदाय, समाज, धर्म से क्यों ना संबंध रखते हों, लेकिन हम क्या है, एक राष्ट्र के नागरिक हैं। और एक राष्ट्र के नागरिक के होने के नाते जो हमारे अंदर हम की भावना होती है उस वही क्या कहलाती है, राष्ट्रवाद कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमारा एक राष्ट्रगीत है, राष्ट्र झंडा है, रा-, हमारा एक संविधान है, और हम इन सभी के प्रति क्या है, समान रूप से आदर सत्कार भाव रखते हैं। और चाहे हम किसी भी कोने में क्यों न रहते हो, हम सब क्या कहलाते हैं, भारतीय कहलाते हैं। हम सब तिरंगे का सम्मान करते हैं और एक तिरंगे के साथ में रहते हैं। तो यही क्या होती है, राष्ट्रवाद की भावना होती है। तो यूरोप में जब निरंकुशवादी सत्ता का, का कायम थी और वहाँ पर राजशाही तंत्र था और वहाँ पर राजशाही ने पूरे समाज के लोगों को भेदभाव का शिकार किया है ना, अनेक प्रकार के असमानता का बर्ताव किया जा रहा था। तो उसी असमानता को समाप्त करने के लिए और उसी राजशाही व्यवस्था को समाप्त करने के लिए वहाँ पर राष्ट्रवाद का उदय होता है, राइट। राष्ट्रवाद ने ही वहाँ पर क्या किया, राजतंत्र की समाप्ति कर कर क्या किया दोस्तों, वहाँ पर स्वतंत्र यानी रा-, स्वतंत्र साम्राज्य की स्थापना करी और वही है राष्ट्रवाद। तो राष्ट्रवाद का मतलब क्या होता है, राष्ट्रवाद अपने राष्ट्र के प्रति प्रेम है। ठीक है दोस्तों, आप समझ चुके होंगे, राष्ट्रवाद में राष्ट्र के प्रति प्रेम है। और राष्ट्रवाद अपने राष्ट्र के भौगोलिक, सांस्कृतिक और समाज में रहने वाले लोगों में प्रेम और एकता की भावना है। जैसे मैंने आपको कहा कि भारत में रहने वाला प्रत्येक नागरिक, जी हाँ, भारत में रहने वाला प्रत्येक नागरिक क्या कहलाता है, भारतीय कहलाता है। और हम भारतीय जो है दोस्तों एक राष्ट्र के प्रति क्या है, सद्भावना रखते हैं, एक धर्म और एक राष्ट्रगीत के प्रति हमारा एक संविधान है, यानी हम सामूहिक रूप से एक हैं, भले हम किसी भी धर्म, समाज और विशेष से क्यों ना संबंध रखते हैं। चलिए, और इसीलिए इसी ठीक इसी प्रकार से यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय होता है।
और यूरोप में राष्ट्रवाद की शुरुआत की बात करें तो यूरोप में राष्ट्रवाद की शुरुआत होती है 1789 में। जी हाँ, फ्रांसीसी क्रांति से यूरोप में राष्ट्रवाद की शुरुआत की मानी जाती है, क्योंकि आपको पता है कि फ्रांसीसी क्रांति से ही विश्व में संप्रभुता, समानता और बंधुत्व की भावना विश्व के पास आती है। यानी अगर हम अपने भारत की बात करें तो हमारे हमारे संविधान में जो संप्रभुता है, है ना, स्वतंत्रता है और समानता की जो बात हमने कहाँ से ली है, फ्रांसीसी क्रांति यानी 1789 से। यानी दुनिया में राष्ट्रवाद की शुरुआत कहाँ से होती है, 1789 में फ्रांसीसी क्रांति से माना जाता है। इसी के साथ इसने फ्रांस में राजतंत्र को समाप्त करके प्रभुसत्ता किसके हाथों में सौंप दी, फ्रांसीसी नागरिकों को सौंप दी। जी हाँ, पहले राजशाही फ्रांस में, यूरोप में राजशाही निरंकुशवादी सत्ता का शासन था, लेकिन इस क्रांति ने वहाँ की सत्ता को राजतंत्र से हटाकर कहाँ कर दिया दोस्तों, फ्रांसीसी नागरिकों। फ्रांसीसी नागरिक अपने शासन को चुन सकते थे, है ना, उनके मताधिकार के आधार पर, है ना, आगे बढ़ा सकते थे। इसके साथ अगर बात करें दोस्तों तो फ्रांसीसी क्रांति के कारण यूरोप के अन्य देशों में राष्ट्रीयता की भावना का जन्म हुआ। क्रांति के समय जब ऑस्ट्रिया तथा प्रसा ने फ्रांस पर आक्रमण किया तो फ्रांस के सभी लोग कंधे से कंधा मिलाकर उनके विरुद्ध लड़े। यही कहा जाता है राष्ट्रवाद, यानी राष्ट्रवाद की भावना का विकास होना ही राष्ट्रवाद कहलाता है देश के प्रति। चलिए दोस्तों, अब इस चैप्टर से कुछ जो महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, जैसे हम बात करेंगे मैटरनिक की बात करेंगे, है ना, मैसिनी की बात करेंगे, कावूर की बात करेंगे, गैरीबाल्डी की बात करेंगे, क्योंकि इटली के राष्ट्र के रूप में और जिस तरह से इटली 1817 में, है ना, 1817 में एक राष्ट्र के रूप में उभरा, उनमें इनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है, चाहे वो मैसिनी हो, चाहे कावूर हो, चाहे गैरीबाल्डी हो, ठीक है। और बिस्मार्क भी इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण नाम है। तो इन्हीं सब के बारे में चर्चा करते हैं। और यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आता है, है ना, दो जैसे एग्जाम्पल के लिए मैसिनी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हम बात करते हैं जोसेफ मैसिनी, इस, इस चैप्टर का सबसे महत्वपूर्ण कैरेक्टर है। जोसेफ मैसिनी इटली का एक क्रांतिकारी था, ठीक है, और वह इटली को एक राष्ट्र के रूप में देखना चाहता है। यानी यहाँ जैसे शुरू में क्या होता है, इटली के लोग अनेक भागों में बटे हुए थे, है ना, कुछ अलग अलग भागों में बटे हुए थे, उनके अंदर एक प्रकार के राष्ट्र की भावना नहीं थी और इसलिए वहाँ पर लगातार निरंकुश राजतंत्र की स्थापना थी। और मैसिनी चाहता था कि इटली के एक राष्ट्र के रूप में देखना, और उसने इसी राष्ट्र के रूप को महत्वपूर्ण प्रदान करने के लिए, इसके राष्ट्र की भावना को महत्वपूर्ण या महत्व प्रदान करने के लिए दो संगठनों की स्थापना करी, एक मार्सेई में यंग इटली और बर्न में यंग यूरोप की स्थापना करी। और इस यंग इटली और यंग यूरोप की स्थापना किसने करी थी, जोसेफ मैसिनी। यहाँ से क्वेश्चन 100% बनता है दोस्तों, चैप्टर से याद रखना 100% बनता है। और यंग यूरोप में कौन कौन से लोग शामिल थे, तो पोलैंड, फ्रांस, इटली और जर्मनी राज्यों के युवा यंग यंग यूरोप में शामिल थे।
इसके तर, इसके अलावा हम बात कर सकते हैं मैसनी द्वारा राजतंत्र का घोर विरोध किया गया और वह एकीकृत और एक व्यापक राष्ट्र के निर्माण करना उसका उद्देश्य था। किसका? हाँ जी, जोसेफ मैत्सनी का। चलिए यहाँ क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट बात करते हैं कावूर। कावूर की बात करें दोस्तों तो कावूर सार्डिनिया पिडमांग के शासक का मंत्री था। जी यहाँ क्या था? सार्डिनिया और पिडमांग का जो शासक का क्या था वो, या आप कह सकते हैं कावूर को इटली का बिस्मार्क भी माना जाता है। जी हाँ, कावूर के क्या जाता है? इटली का, इसे इटली का बिस्मार्क भी कहा जाता है कावूर को, ठीक है। इसके अलावा और इसने इटली के एकीकरण में बहुत योगदान दिया। इसकी बात करें तो इसने सर्वप्रथम अपने राज्य को इटली में मिलाने का कार्य किसने किया था? कावूर ने किया था, ठीक है। इसके अलावा बात करें इसने इटली के प्रदेशों के एकीकृत करने वाले आंदोलन का नेतृत्व भी किया। अब बात करते दोस्तों गैरीबाल्डी की। जी हाँ, गैरीबाल्डी। तो गैरीबाल्डी दोस्तों इटली का एक महान देशभक्त या कह सकते हैं एक महान क्रांतिकारी था। कौन? गैरीबाल्डी। और ये कौन, किसके समकालीन थे? ये मैत्सनी के समकालीन थे। जी हाँ, किसके समकालीन गैरीबाल्डी? ये मैत्सनी के समकालीन था। और उसने लाल कुर्ती नामक सेना के तैयार की। किसने? गैरीबाल्डी द्वारा क्या चलाया गया दोस्तों? गैरीबाल्डी द्वारा लाल कुर्ती। जी हाँ, क्या चलाया गया? लाल कुर्ती। जी हाँ, ध्यान रखना, गैरीबाल्डी द्वारा जो सेना बनाई गई उसका नाम क्या था? लाल कुर्ती नामक सेना। और उसकी सहायता से उसने क्या किया? इसने ऑस्ट्रिया को, ऑस्ट्रिया की सेना को हरा दिया। किसकी सेना को हरा दिया इसने? गैरीबाल्डी ने। गैरीबाल्डी द्वारा ऑस्ट्रिया, जी हाँ, ऑस्ट्रिया की सेनाओं को हरा दिया गया। किसके द्वारा? इसी लाल कुर्ती की सेना के द्वारा। और इसने इटली की स्वतंत्रता के लिए कई आंदोलन चलाए। किसने? गैरीबाल्डी ने। और इसने इसके द्वारा 1833 ईस्वी में यंग इटली आंदोलन से जुड़ा कौन? गैरीबाल्डी अपने अपने आप को यंग इटली से जोड़ा। इसके अलावा बात करें कि अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में इसने मैसनी की अध्यक्षता में गणतंत्र की स्थापना होने के पश्चात गणतंत्र की रक्षा का भार अपने ऊपर ले लिया। रोम के दक्षिणी सीमा पर युद्ध में भाग लिया किसने? गैरीबाल्डी द्वारा। और नेपल्स पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। तो गैरीबाल्डी, मैसनी, कावूर, ये वो बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। इस चैप्टर से एक क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनेगा। इसके अलावा नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, वियना कांग्रेस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यह वियना कांग्रेस क्या है? वियना कांग्रेस की बात करें तो वियना कांग्रेस इस और या संधि कह सकते हैं तो 1815 में अस्तित्व में आई। और इस वर्ष इस संधि में किसने किसने भाग लिया था? ब्रिटेन, रूस, प्रसा और ऑस्ट्रिया के प्रतिनिधि समझौता करने के लिए वियना मिले और इसीलिए क्या इसे कहा गया है, वियना कांग्रेस नाम से जाना है। और इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? ऑस्ट्रिया के चांसलर ड्यूक मेटरनिख ने वियना कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। याद रखना, ऑस्ट्रिया के चांसलर ड्यूक मेटरनिख ने अध्यक्षता की थी। दोस्तों इस बार सीबीएसई द्वारा class 10th और 9th का पैटर्न भी चेंज कर दिया गया इलेवन ट्वेल्थ का, क्योंकि अब आपके सिलेबस में 60% जो है, 60% क्वेश्चन जो है बहुविकल्प आएंगे और इसके अलावा वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न आए करेंगे, ठीक है ना। वस्तुनिष्ठ प्रश्न बहुत पूछे जाएंगे क्योंकि अब आपको सिलेबस से बाहर जाकर पढ़ना है ताकि आपको नया कुछ समझ विकसित हो, कि आप सिलेबस से ही क्वेश्चन आएंगे, सिलेबस से बाहर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसलिए याद रखना दोस्तों, आप पढ़ने का तरीका बदलना पड़ेगा, रटन विद्या समाप्त हो जाएगी, पढ़ने का तरीका आपको बदलना है, ठीक है। अब वियना कांग्रेस का लक्ष्य क्या था देखें तो वियना कांग्रेस का लक्ष्य क्या था? नेपोलियन के युद्ध द्वारा यूरोप में हुए परिवर्तनों को समाप्त करना है, पहला लक्ष्य किसका था? वियना कांग्रेस का। और राजवंशों की पुनः स्थापना करना जिन्हें नेपोलियन ने हटा दिया था। नेपोलियन ने जिस राजवंश को समाप्त कर दिया था उस राजवंश को पुनः स्थापित करना ही वियना कांग्रेस का लक्ष्य था। और यूरोप के कई नई रूढ़िवादी व्यवस्था स्थापित करना इनका लक्ष्य माना गया। इसके बाद देखिए इसमें इसने क्या क्या परिवर्तन किया। परिवर्तन की बात करें तो फ्रांसीसी क्रांति दौरान हटाए गए बुर्बो वंश को फिर से सत्ता सौंप दी गई और फ्रांस ने नेपोलियन द्वारा जीते गए प्रदेश को भी छीन लिए गए वापस। तो ये दोस्तों ठीक है, आज यहाँ तक ही अगले वीडियो में हम इसके और कुछ क्वेश्चन करेंगे। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी से पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।